हेलो एवरीवन, आज हम अष्टांग हृदय सूत्र स्थान का Chapter 6, जिसका नाम है अन्नस्वरूप विज्ञानी अध्याय पढ़ेंगे। तो अन्नस्वरूप विज्ञानी अध्याय मतलब पहले चैप्टर में हमने क्या पढ़ा, द्रव द्रव्य के बारे में, ठीक है। मतलब जितने भी लिक्विड द्रव्यों का उपयोग हम करते हैं ना, उनके गुणों के बारे में, उनको हम कौन से डिसीज़ में यूज़ करते हैं, कैसे यूज़ करते हैं, उनकी क्वालिटीज़ क्या होती है, ये सब। अब हम यहाँ पे अन्न द्रव्य के बारे में पढ़ेंगे। जैसे वहाँ पे हमने जो वर्ग पढ़े थे, क्षीर वर्ग, तोय वर्ग, ऐसे यहाँ भी अन्न को अलग अलग वर्गों में डिवाइड किया गया है। सबसे पहले अन्न की निरुक्ति देखते हैं। अन्ने भक्ते च भुक्ते शात। अन्न का अर्थ क्या है, भात या खाया हुआ पदार्थ, मतलब जो खाया हुआ पदार्थ है या फिर जो खाने योग्य पदार्थ है उसको क्या बोलते हैं, अन्न, ठीक है। तो अन्न कैसे भी हो सकते हैं, स्थावर जंगम मतलब जो पेड़ पौधों से मिलते हैं वो, या फिर जो जानवरों से मिलते हैं, मांस वगैरह, ठीक है। फिर अभी तक हमने पहले कहीं सोशल साइंस वगैरह में पढ़ा था, रबी और खरबी, ऐसे खरीफ ऐसी दो फसलें होती है। वैसे ही यहाँ पे ना अन्न को अलग अलग वर्गों में डिवाइड किया है, जैसे शुक धान्य, शमी धान्य और आगे बहुत सारे वर्ग। देखते को कितने, पहले सबसे पहले हम यही देखेंगे कि Chapter 6 में कितने वर्गों का वर्णन किया गया है। सबसे पहले शुक धान्य वर्ग, यहाँ पे लास्ट में वर्ग लिखे हैं, हाँ ठीक है। शुक धान्य, शिम्बी धान्य, पक्व अन्न, मांस वर्ग, शाक वर्ग, फल वर्ग और औषध वर्ग। तो Chapter 6 में 7 वर्गों के बारे में बताया। शुक धान्य, समी धान्य, सिम्बी धान्य, पक्व अन्न, मांस, शाक, फल और औषध वर्ग। तो हम लाइन से इन सारे वर्गों के बारे में पढ़ेंगे। सबसे पहले हम देखते हैं शुक धान्य वर्ग, ठीक है। शुक मतलब क्या होता है, चोंच टाइप, ठीक है। तो जैसे चावल, गेहूं ये सब होता है ना, ऐसे, सॉरी, ये ऐसा जिनका शेप होता है, ठीक है, और जिनको हम दो भागों में नहीं बांट सकते उनको, वो कौन से वर्ग में आता है, शुक धान्य वर्ग में। तो शुक धान्य वर्ग में सबसे श्रेष्ठ क्या है, रक्तशाली, और सबसे अधम मतलब सबसे हीन, सबसे बुरी क्वालिटी का क्या होता है, यवक, ठीक है। तो इसमें कौन कौन सी चीज़ें आती है सबसे पहले हम वो देखेंगे। रक्तो महान सकल सकल मस्तूर्ण तूर्णक शकुनाहत सारा मुखो दीर्घ शुको रौद्र सुख सुगंधिक पुंड्र पांडु पुंडरीक प्रमादो गोरसारिवो कांचनो महिष शुको दूषक कुसुमांडक लांगला लोहवालाख्या कर्दमा शीतभीरुका पतंगास्तपनीयाश्च ये च अन्ये शालय सुभा स्वादु पाक रसा स्निग्धा वृषा वद्ध अल्पवर्चस कषाय अनुरसा पथ्या लघवो मूत्रला, हिमा। ठीक है, तो सबसे पहले देखते हैं हम किस क्या क्या आता है इसमें। तो रक्तशाली, महाशाली है ना, सब चावल के भेद है। कलमशाली, तूर्णकशाली, शकुनाशाली, सारामुख, दीर्घशुक, रौद्रशुक, सुगंधक, पुंड्रशाली, पांडुशाली, पुंडरीकशाली, प्रमोद, गौर, सरीव, कांचन, माहिष, शुकशाली, दूषकशाली, कुष्मांडशाली, लांगलशाली, लोहबाल नामकशाली, कर्दमशाली, शीतभुरुकशाली, पतंग तपनीयशाली, इनके अतिरिक्त और भी अनेक शालियों की जाती है। तो ये सब चावल की वेराइटीज, हम इसमें तीन चार वेराइटी का नाम भी याद कर सकते हैं। ये सब शाली उत्तम कोटि के होते हैं। वे सभी रस व विपाक में क्या होते हैं, मधुर, स्निग्ध और वीर्यवर्धक होते हैं। ठीक है, खाने में बंधा हुआ थोड़ा सा मल बनता है। वे सभी कुछ कषाय रस वाले, पथ्य, लघु और मूत्रकारक और हीम शीतवीर्य वाले होते हैं। तो हम सबसे पहले देखते हैं शाली के गुण क्या होते हैं। तो मधुर, स्निग्ध, वीर्यवर्धक होता है, मल को बांधने वाला, कषाय रस वाला, पथ्य, लघु मतलब हल्का होता है, डाइजेस्ट हो जाता है इजीली, मूत्रकारक होता है और हीम मतलब शीतवीर्य होता है। ठीक है, तो अगर कोई कोई सा भी शाली के गुण आप पूछ रहे हैं तो अपन ये लिख सकते हैं। हम कौन कौन से शाली के नाम याद रख सकते हैं? रक्तशाली, महाशाली, कलमशाली, तूर्णकशाली, रौद्रशा रौद्रशुकशाली। ठीक है, ऐसे चार पांच नाम याद कर लो, ऐसे सब नाम याद करना जरूरी नहीं है। फिर आगे देखते हैं रक्तशाली के गुण। शुकजेषु वरस तत्र रक्तस्तृष्णा त्रिदोषका। ऊपर जो गुण है वो तो है इसमें, लेकिन रक्तशाली क्या सुख धान्य में सबसे श्रेष्ठ है। ये प्यास को कम करता है और त्रिदोष नाशक है। तीनों दोषों का शमन करने वाला होने के कारण इसे सबसे श्रेष्ठ बोला है। और गुणों में देखें तो महानस्तमनु कलमस्तम चाप्य अनु तथा परे। रक्तशाली की तुलना में महाशाली, फिर कलमशाली और तूर्णकशाली हीन गुण वाले होते हैं। मतलब अगर हम इनको एक देखें तो सबसे अच्छी क्वालिटी वाला रक्तशाली, ठीक है, फिर कलमशाली, एक बार देख लेते हैं, नहीं रक्तशाली फिर महाशाली, रक्तशाली फिर महाशाली, फिर कलमशाली और फिर है तूर्णकशाली। ठीक है, सबसे अच्छी क्वालिटी वाला रक्तशाली, उससे कम महा, उससे कम कलम और उससे कम तूर्णकशाली। तो ये क्रम पूछते हैं और सबसे कम अच्छे वाला तो पता होना ही चाहिए। और यवकशाली, ठीक है, ये सबसे अधम होता है, तो यहाँ पे सबसे ज़्यादा श्रेष्ठ और सबसे अधम वालों के बारे में बताया। यवका हायना पांसु वाष्प नेश नेषदकादय स्वादो उष्णा गुरुव स्निग्धा पाके अम्ला श्लेष्म पित्तला षष्ठ मूत्र पुरुषाश्च पूर्वं पूर्वं च निंदति। यव, हायनक, पांसु, वाष्प, नेषदक अनेक प्रकार के शाली धान्य हैं। इनके गुण कैसे होते हैं? मधुर, उष्ण, गुरु, स्निग्ध होता है। पकने पर क्या होता है? ये अम्ल रस हो जाता है। कफ कारक है, पित्त कारक है। इनमें इनके सेवन से मल मूत्र की प्रवृत्ति सरलता से होती है और ये क्रमशः अपने पूर्व निंदित होते हैं। ठीक है, तो सबसे अधिक निंदित क्या है? यव। इनकी क्वालिटी क्या क्या है?
मधुर, उष्ण, गुरु और शीत होता है, स्निग्ध होता है, पाक में अम्ल होता है, कफ और पित्त को बढ़ाने वाला होता है, मलमूत्र को निकालने वाला और सबसे अधिक निंदित, सबसे श्रेष्ठ रक्तशाली और सबसे निंदित यवकशाली, ठीक है। इसके बाद देखते हैं हम व्रीहि धान्य, मतलब जो शुभ धान्य वर्ग पढ़ रहे हैं हम, उसमें सबसे पहले हमने शाली के बारे में देख लिया, अब हम व्रीहि के बारे में पढ़ते हैं, ठीक है। वही सारी चीज़ें वही है जो शुभ के समान होती है, ठीक है। तो व्रीहि धान्य क्या था? स्निग्धो ग्राही लघु स्वादु त्रिदोषक न स्थिरो सीम षष्टिको व्रीहिषु श्रेष्ठो गौरश्च आसित गौरत। व्रीहि धान्य में षष्टिक कैसा होता है? षष्ठी धान्य के बारे में देख रहे, ठीक है। जैसे हमने शाली देखा वैसे इसका एक षष्ठी वर्गीकरण है। स्निग्ध ग्राही मतलब मल को बांधने वाला, लघु मधुर रस वाला, वात आदि तीनों दोष का शमन करने वाला, स्थिर हिम गुण वाला। व्रीहि धान्य में साठी धान्य उत्तम होता है, मतलब जो षष्टिक है ना वो उत्तम है। ये दो प्रकार के होते हैं, गौर और हल्का काला, ठीक है। उनमें भी गौर वाला उत्तम होता है। तो क्या देखा है हमने, देखो अभी तक पहले देखा शुभ धान्य वर्ग, ठीक है। उसमें देखा शाली वाला, शाली धान्य, तो शाली धान्य में श्रेष्ठ रक्तशाली और अधम है यवकशाली, ठीक है। उसके बाद हमने देखा शाली में ही षष्टिक धान्य, षष्टिक में कौन, सॉरी शाली में देखा हमने व्रीहि धान्य, ठीक है। तो व्रीहि में सबसे श्रेष्ठ कौन है? षष्टिक। उसके भी दो टाइप है, गौर और काला, ठीक है। तो इसमें जो गौर वर्ण है ना वो भी श्रेष्ठ है, इसके वर्ग में ये श्रेष्ठ है, लेकिन इनमें दोनों में देखें तो गौर षष्टिक श्रेष्ठ है। ये चीज़ें बहुत कंफ्यूज करने वाले, इनको याद रखना, ठीक है। जो श्रेष्ठ है वो तीनों दोषों का शमन करेगी, मधुर रस वाली होगी, अच्छी होगी शरीर के लिए, ठीक है। षष्ठी के सामान्य गुण देखते हैं, वो हमने श्रेष्ठ वाले का तो देख लिया, लेकिन सामान्य गुण क्या है? ततः क्रमात् महाव्रीहि कृष्ण व्रीहि चतुर्मुखा कुक्कुटांड कला वाख्या पारावत कशुरा शुक्रा वरक उद्दालक उज्ज्वल उज्ज्वल अचीन सार दुर्दुरा गंधना कुरुविंदाश गुणेर अल्पांतरे स्मृता। षष्ठी धान्यों में सामान्य गुण वाले होते हैं, जैसे महाव्रीहि, कृष्ण, जतुमुख, कुक्कुटांड, कपाल, पारावतक, शुकर, वरक, उद्दालक, उज्ज्वल, चीन, सारद, दुर्धर, गंधन और कुरुविंद, ये सब ना षष्टिक धान्य की वैरायटी है, ठीक है। महाव्रीहि, कृष्णव्रीहि, चीन, सादर, गंधन, पारावतक, ये सब।
तो इनके गुण क्या है? स्वादुर अम्ल विपाको अन्यो व्रीहि पित्त करो गुरु बहुमूत्र पुरी सुषमा त्रिदोषस्त्वेव पाटल। मधुर रस होता है, अम्ल विपाक है, पित्त कारक है, ठीक है। यवक में भी देखा था कफ और पित्त को बढ़ाने वाला, यह भी पित्तवर्धक है, ठीक है। पाचन में गुरु है, उष्ण है, अधिक भाग मल मूत्र के रूप में परिणत हो जाता है। मतलब ये शरीर में ज़्यादा टिकता नहीं है, मतलब धातु का पोषण नहीं करता, मल ज़्यादा निकलता है। इनमें जो पाटल नामक है ना, वो त्रिदोष कारक है। तो व्रीहि धान्य में त्रिदोष शामक कौन सा है? त्रिदोष का शमन करने वाला है षष्टिक, ठीक है। और तीनों दोषों को बढ़ाने वाला है पाटल, ठीक है, ये याद रखना। उसके बाद आता है तृण धान्य। तृण धान्य में क्या क्या आता है? कंगु कोद्रव निवार श्यामा का श्यामक आदि हिमम लघु तृण धान्यम पवन कृत लेखनम कफ पित्त हट। कंगुनी, कोद्रव, निवार, शामक, ये सब तृण धान्य के प्रकार। ये कैसे होते हैं? शीतवीर्य, शीत होते हैं, लघु, वात को बढ़ाने वाले, लेखन करने वाले मतलब स्क्रेपिंग करने वाले, कि मल वगैरह अगर शरीर में तो उसको निकालने वाले, कफ पित्त का नाश करते हैं, ठीक है, वात की वृद्धि करते हैं और कफ पित्त का नाश करते हैं। फिर आता है प्रियंगु धान्य। प्रियंगु धान्य क्या करता है? भग्न संधान कृत तत्र प्रियंगु ग्रहणी गुरु। तृण धान्य में प्रियंगु भग्न संधान मतलब जो हमारी बोन्स फ्रैक्चर हो जाती ना, उसको जोड़ने में बहुत अच्छा होता है। शरीर को मोटा बनाता है, पाचन में गुरु है, मतलब देर से पचता है। तो प्रियंगु क्या करता है? फ्रैक्चर्स को जोड़ता है, जो पतले लोग हैं उनको मोटा करता है और पाचन में गुरु होता है। कोदो धान्य कैसा होता है? कोर दूषा परम ग्राही स्पर्श शीतो विषापह। कोदो धान्य अत्यंत ग्राही मतलब मल को बांधने वाला होता है, ठीक है, शीत होता है और विष जनित विकारों को नष्ट करता है। मतलब अगर किसी ने पॉइजन इंटेक किया या फिर विष वाले जो विकार है उनको क्या उनको कौन ठीक करता है? कोदो धान्य। और हड्डी टूटी है उसको कौन ठीक करता है? प्रियंगु धान्य। उसका देखते हैं जो रुक्ष शीतो लघु स्वादु सरो विडवातकृत लव यव वृक्ष स्थैर्य करो मूत्र मेद पित्त कफान जयेत पिन श्वास कास उरु स्तंभ कंठ त्वगामयान। जो मतलब जो जो होते हैं ना, जो बाजरा, तो जो ज्वार होती है ना, जो उसके बारे में दिया है। नहीं, जो मतलब यो जो आप लोग दिवाली पर देखते हैं इसकी धानी लेके आते हैं जो की लंबी लंबी सी होती, पतली पतली सी, वो ज्वार अलग होती है, ठीक है। तो जो कैसे होती है? रुक्ष होती है, शीतल होती है, पचने में गुरु होती है। मधुर मधुर रस सर मतलब मल को सरकाने वाली, कॉन्स्टिपेशन नहीं करेगी, इजीली निकाल देगी। इसे खाने से मल अधिक मात्रा में बनता है, वात को बढ़ाता है, वीर्यवर्धक है, शरीर में स्थिरता उत्पन्न करता है, मूत्र दोष, मेदो दोष, कफ पित्त विकारों का शमन करता है।
ठीक है, यह पीनस, श्वास, कास, उरुस्तंभ, गले और त्वचा के रोगों को नष्ट करता है। तो यह क्या क्या करता है? वृक्ष होता है, शीतल, गुरु, मधुर रस, मल को निकालने वाला, वात शामक, पित्त कफ, वातवर्धक, पित्त कफ शामक, मूत्र में दोष को कम करता है और डिसीज जितनी भी रिस्पायरेटरी सिस्टम वाले उनको तो खत्म ही करता है। देखो पीनस मतलब सर्दी खांसी, श्वास खांसी, श्वास मतलब जो रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम हो रही है ना वो, कास मतलब खांसी और स्तंभ, ये होगा जॉइंट मतलब जो अपनी जो जंघा होती है ना वहाँ पे स्टिफनेस होती है, गले मतलब थ्रोट इन्फेक्शन और त्वचा स्किन डिसीज, ये सब कौन खत्म करता है? जो। और अनुयव मतलब छोटा वाला जो क्या करता है? न्यूनो यवाद अनुयवो, अनुयव से के उक्त प्रसिद्ध जो के दाने भी छोटे होते हैं और ये जो के गुणों से भी कम होता है। ठीक है, ये आकार में भी छोटा होता है, क्वालिटी में भी छोटा होता है। वंशज जो वृक्ष उष्णो वंशजो यव, बाँस से उत्पन्न यव लगभग जो की आकृति वाली होती है, होने के कारण इसे बाँस के बाँस के जो कहते हैं। ये खाने में वृक्ष और उष्ण होता है। मतलब जो ना बाँस के होते हैं ना, बाँस बैम्बू, उसके उससे उत्पन्न जो जो होती है ना, तो जो उसके बीज होते हैं वो जो की आकृति के होते हैं, इसलिए उसको बाँस बाँस के जो बोलते हैं। ये खाने में रुक्ष और उष्ण होते हैं। गोधूम मतलब गेहूं के बारे में देखेंगे तो गेहूं कैसा होता है? वृक्ष शीतो गुरु स्निग्धो जीवनो वात पित्तः संधानकारी मधुरो गोधूम स्थैर्यकृतसर। वृक्ष वीर्यवर्धक होता है, शीत वीर्य, पचने में गुरु होता है, स्निग्ध जीवन शक्ति प्रदान करने वाला, वात पित्त शामक होता है। ठीक है, टूटी अस्थि को जोड़ने वाला, स्वाद में मधुर, स्थिरता देने वाला और सर होता है। गेहूं जो हम लोग गेहूं की रोटी खाते हैं ना वो सब। वीर्य को बढ़ाने वाला, शीत वीर्य, पचने में गुरु, स्निग्ध, वात पित्त शामक, अस्थि को जोड़ने वाला, मधुर रस, स्थिरता करने वाला और सर होता है। नंदीमुख, पथ्या नंदीमुखा सीता कषाय मधुर लघु। नंदीमुखी कैसा होता है? गेहूं, एक गेहूं की प्रकार है, ठीक है, नंदीमुखी। पथ्य होता है, शीतवीर्य, कषाय रस, मधुर रस और पचने में लघु होता है। ठीक है, तो हमने क्या देख लिया? शुक धान्य वर्ग। तो शुक धान्य वर्ग में हमने क्या क्या देखा? इसमें रक्त, इसमें शाली वर्ग आता है, उसमें रक्तशाली श्रेष्ठ है और यवकशाली अधम है। उसमें दूसरा है व्रीहि धान्य, उसमें कौन श्रेष्ठ है? षष्टिकशाली श्रेष्ठ है। और अधम कौन है उसमें? पाटल, पाटल अधम था। फिर तृण धान्य देखा, उसमें कोदो, कंगुनी, नीवार, प्रियंगु जो हड्डी को जोड़ने वाला है, कोदो जो विषनाशक है। फिर जो के सामान्य गुण देखे, छोटे यव के गुण, बांस के जो के गुण, गेहूं की क्वालिटीज देखी, उसमें जो नंदी मुखी वाला जो गेहूं है वो पत्ते हितकर है, मतलब हर कोई खा सकता है, खाने में लघु है। ठीक है, अब उसके बाद आता है शिम्बी धान्य वर्ग।
तो शिम्बी धान्य मतलब क्या होता है, जो दाल वगैरह होती है ना, चना तुअर ये सब, मतलब जिसके ना जिसकी फली होती है, ठीक है, फली मतलब सिम्बी, और जिसको ना हम दो भागों में बांट देते हैं उसको शिम्बी धान्य बोलते हैं। इसमें श्रेष्ठ कौन है? मूंग श्रेष्ठ है और अधम है मांस मतलब उड़द। सबसे अच्छी क्वालिटी वाला मूंग होता है शिम्बी धान्य में, और सबसे बुरा उड़द मतलब मांस। मुदक आड़की मसूर आदि शिम्बी धान्य विबंधकृत कषायम स्वादु संग्राही कटुपाकम हिमम लघु मेद श्लेष्माश्च पित्तेषु हितम लेप लेप उपसेकयो। मूंग अरहर मसूर आदि सिम्बी धान्य में आता है, ठीक है। तो ये कैसे होते हैं? स्वाद में कषाय और मधुर होते हैं, मल को बांधते हैं मतलब कॉन्स्टिपेशन करते हैं, कटु विपाक, शीतवीर्य, लघुपाकी, मेद विकार, कफ विकार, रक्त पित्त विकार में उपलेप या उपसेक के रूप में इसका प्रयोग करते हैं, ठीक है। तो पित्त, कफ और रक्त को शमन करते हैं, ठीक है ये। और क्या होता है? मधुर कषाय रस होते हैं, कटु विपाक, मल को बांधने वाले, लघु विपाक, लघु पाकी होते हैं, मतलब इजीली पच जाते हैं, ठीक है। श्रेष्ठ है मूंग, अधम है माश। अब मूंग, मटर और राजमाश के गुण। वरो अत्र मुदको अल्पचल कलायस्त्वत्व अतिवातल राजमाशो अनिल करो रुक्षो बहुसकृत गुरु। मूंग, अरहर, मसूर नामक दाल में मूंग श्रेष्ठ है, थोड़ा वात को बढ़ाने वाला होता है, थोड़ा सा लेकिन, ठीक है, मतलब पूरे नहीं बढ़ाता है। कलाय मतलब मटर बहुत ज़्यादा वात बढ़ाता है। राजमाश मतलब वो भी वात वात कारक है, रुक्ष गुरु और अधिकांश भाग मल को बांधता है। तो यहाँ पे तीन चीज़ें देख रहे हैं ना, तो मूंग वात का शमन करता है लेकिन थोड़ा सा, मटर क्या करता है वात का बहुत ज़्यादा शमन करता है, और राजमाश भी वात का शमन, सॉरी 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 शमन नहीं करता है, वात को बढ़ाने वाला होता है, ठीक है। मूंग थोड़ा सा वात बढ़ाता है, मटर बहुत ज़्यादा बढ़ाता है और राजमाश भी बहुत ज़्यादा बढ़ाता है, ये साथ में गुरु होता है, ठीक है। इसका देखते हैं कुल्थी। कुल्थी की दाल के बारे में भी आपने सुना होगा। उष्णा कुल्था पाके अम्लक शुक्र अश्मरी शुक्र अश्म श्वास पीनसान काश अर्श कफ वाताश्च घनंती पित्ताश्र पित्ताश्रदा परम। उष्ण होती है, अम्ल पाक होता है, ठीक है। शुक्र अश्मरी श्वास पीनस कास अर्श कफ वात विकारों को नष्ट करती है और पित्त रक्त को बढ़ाती है, ठीक है। वात कफ शामक है, पित्त रक्तवर्धक है, और जो स्टोन होती है अश्मरी उसको ख़त्म करती है, श्वास पीनस कास और अर्श पाइल्स को ख़त्म करती है, ठीक है। पाक में अम्ल है और उष्ण है। ऐसे तो कुल्थी श्रेष्ठ है, लेकिन आप लोग आगे पढ़ोगे रसायन के बारे में, ठीक है। तो अगर हम रसायन का सेवन कर रहे हैं, स्पेशली शिलाजतु का रसायन, तो वहाँ पे कुल्थी का सेवन नहीं करना है। तो कुल्थी इतनी अच्छी भी नहीं होती, वो बस अश्मरी पाइल्स वगैरह में अच्छी होती है, बाकी बाकी खाना अच्छा नहीं होता है, ठीक है। उसके बाद देखते हैं सेम। निष्पा सेम को निष्पाव बोलते हैं। निष्पावो वात पित्ताश्र स्तन्य मूत्र करो गुरु सरो विदाही द्रक शुक्र कफ शोफ विषापह। कैसे होती है? वात पित्त कारक होती है, ठीक है, वात पित्त को बढ़ाएगी, स्तन्य और मूत्र को बढ़ाती है। गुरुपाकी, सर, विदाही, नेत्र विकार, शुक्र दोष, कफ विकार, शोथ और विष विकार को नष्ट करती है। वात पित्त को बढ़ाती है, कफ का शमन करती है, विष विकारों को नष्ट करती है, नेत्र विकार, शुक्र दोष को नष्ट करती है, स्तन्य को बढ़ाती है। ठीक है, स्तन्य मतलब ब्रेस्ट मिल्क। उसके बाद आता है माश मतलब उड़द के बारे में। माश कैसी होती है? स्निग्ध, बल, श्लेष्म, मल, पित्तकर, सर, गुरु, उष्ण, अनिला अनिलाह, स्वादु, शुक्र वृद्धि, विरयकर। ठीक है, उड़द क्या होती है? स्निग्ध होती है, बल बढ़ाएगी, कफ कारक है। ठीक है, मल की वृद्धि करती है, पित्त कारक है, पित्त को भी बढ़ाती है, सर, पाचन, गुरु, उष्ण, वात नाशक है। ठीक है, स्वाद में मधुर, शुक्रवर्धक और विरेचक होते हैं। माश क्या सबसे बुरी बुरी क्वालिटी की होती है। ठीक है, शिम्बी धान्य में सबसे अधम है। क्या होती है? स्निग्ध होती है, बलवर्धक, कफ पित्त को बढ़ाती है, वात का शमन करती है, पाचन में गुरु उष्ण होती है, विरेचक है। काकांडोला या केवाच, ये ना कुछ फलियां अलग अलग। केवाच तो क्या होता है, कपी कच्चू बोलते हैं उसको। उसकी फली के ऊपर ना छोटे छोटे कांटे होते हैं, अगर हम उसको टच करते हैं तो उससे बहुत ज़्यादा ईचिंग होती है। ठीक है, फलानी माशवद विद्यात काकांडोला आत्मगुप्ता, आत्मगुप्ता बोलते केवाच को। काकांडोला और केवाच के बीच भी मांस के समान गुण वाले होते हैं। तिल, तिल का तो आपने सबने देखा ही होगा। तिल की भी फली आती है, फली मतलब सिम्बी, इसलिए तिल सिम्बी धान्य में आता है। उष्ण त्वचो हिम स्पर्शे केशो बल्य स्तिलो गुरु अल्पमूत्र कटु पाके मेधा अग्नि कफ पित्तकृत। उष्णवीर्य होता है, त्वचा के लिए हितकर है, स्पर्श में शीत, बालों के लिए हितकर, बलवर्धक, गुरु पाकी, मूत्र को घटाने वाला, विपाक में कटु, बुद्धिवर्धक, अग्निवर्धक, कफ पित्त कारक होता है। तो कफ और पित्त को बढ़ाएगा, वात का शमन करेगा, बालों के लिए अच्छा है, स्किन के लिए अच्छा है, उष्णवीर्य, कटु विपाक, बुद्धि को बढ़ाता है, जठराग्नि को बढ़ाता है। ठीक है, तिल बहुत अच्छा क्वालिटी वाला होता है। ठीक है, अब है अलसी व कुसुम्ब के बीच। स्निग्धोमा स्वादु तीक्ष्ण उष्ण कफ पित्त करी गुरु द्रग शुक्रहत कटु पाके तद्वद बीजम कुसुम्बजम। अलसी स्निग्ध होती है, स्वाद में मधुर होती है, तिक्त उष्णवीर्य, कफ पित्त कारक, कफ और पित्त को बढ़ाने वाली होती है। ठीक है, दृष्टिनाशक मतलब नेत्रों के लिए अहितकर होती है, शुक्रनाशक है, विपाक में कटु है और कुसुम के बीज भी अस्सी के समान होते हैं। तो क्या क्या होता है? स्निग्ध, मधुर, तिक्त, उष्णवीर्य, कफ पित्त को बढ़ाने वाले, डाइजेशन में गुरु, दृष्टि और शुक्र को नाश करने वाले और विपाक में कटु होते हैं। माश और यवक, माशो अत्र सर्वेश्वरो सर्वेषु अवरो यवक शुकजेषु च। शिम्बी धान्य में मांस सभी धान्य में अवर और शुक धान्य में यवक अवर है, ठीक है। मतलब वही कि दोनों अपन ने पढ़े शुक और सिम्बी धान्य, तो शुक धान्य में सबसे अधम कौन है? यवक, और सिम्बी में कौन है? माश। धान्य के बारे में बताए, नवम धान्यम अभिसंधि लघु संवत्सरोषितम शीघ्र जन्म तथा सुप्यम निस्तुषम युक्ति भर्जितम। दोनों प्रकार के शुक और सिम्बी धान्य नई अवस्था में क्या होता है? अभिसंधि होते हैं, ठीक है। मतलब इन सबको नया नया नहीं खाना चाहिए, मतलब क्या करेंगे, कफ को बढ़ाएंगे, स्रोतों में अवरोध करेंगे। साल भर पुराना लघु हो जाता है और शीघ्र पचता है, ठीक है। और साठी आदि छिलका उतारी हुई घी तेल में भूंजी हुई दालें लघु होती है। तो ये हमने शिम्बी धान्य पढ़ लिया, ठीक है। क्या था कि नया वाला अभिसंधि कफ को बढ़ाने वाला और पुराने वाला एक साल पुराना लघु होता है। शिम्बी धान्य में हमने क्या क्या पढ़ा? मूंग मूंग सबसे श्रेष्ठ है, माश अधम है। मूंग मटर और राजमाश के गुण, कुल्थी, सेम, मा, माश, काकोंडोला, केवाच, तिल, अस्सी, कुसुम्भ बीज, इन सब के बारे में पढ़ा, ठीक है। अब उसके बाद हम देखेंगे कृतान्न वर्ग। कृतान्न वर्ग मतलब क्या होता है कि जो चावल वगैरह है ना, उनसे हम कुछ क्रिया करके कुछ बना रहे हैं, जैसे खिचड़ी या फिर और भी मूंग की दाल का पानी, चावल से कुछ ऐसा बनाएंगे। तो कृतान्न मतलब अन्न पे अगर हम कुछ कर्म कर रहे हैं और उसके बाद उसको बना रहे हैं तो उसको हम कृतान्न वर्ग बोलेंगे। कृतान्न वर्ग में क्या क्या आता है? मंड पेया विलेपी नाम ओदनस्य च लाघवम यथा पूर्वं शिवस्तत्र मंडो वातानुलोमन तृणग्लानि निदोष शेषघ्न पाचनो धातु साम्यकृत श्रोतोमार्दवकृत स्वेदी संदुक्ष्यति च अनलम। मंड, पेया, विलेपी, ओदन ये सब होते हैं उसमें, ठीक है। ये क्रमशः अपने अपने पूर्ववर्ती पदार्थ से लघु होते हैं। मंड सबसे ज़्यादा गुरु होता है, पेया उससे लघु, विलेपी उससे लघु, ओदन उससे लघु लघु, ठीक है। तो सबसे ज़्यादा लघु होता है ओदन और सबसे ज़्यादा गुरु होता है मंड। और क्या है, मंड कैसा होता है? शिव मतलब कल्याणकारक, वात दोष का अनुलोमन करने वाला, मतलब ठीक है, वात का शमन करेगा, बाहर निकालेगा। तृष्णा, ग्लानि, वमन, विरेचन को शांत करता है, पाचन करने वाला होता है, धातु साम्य करता है, स्रोतों को मुलायम करता है, पसीना लाता है, जठराग्नि को बढ़ बढ़ाता है। मंड क्या होता है? हम अगर चावल से चौदह गुना पानी लेकर उसको पकाएंगे और जो सिक्त भाग है उसको निकालना, तो जो पानी जो चावल वाला उसको छोड़ देंगे, सिर्फ पानी वानी बचेगा, उसको मंड बोलते हैं। पेया क्या होती है? चौदह गुना जल में पकाते हैं लेकिन जो है सिक्त है ना उसको अलग से नहीं निकालते हैं, ठीक है। विलेपी होती है चौदह गुना में चार गुना पानी लेते हैं, ठीक है, और उससे जो पकाते हैं उसको विलेपी बोलते हैं। और ओदन चार पल चावल को चौदह गुना पानी में पकाते हैं, ठीक है, और चावल की भांति गल जाने पर मांड को निकाल देते हैं, उसको भात बोलते हैं। मतलब जो हमने जो मंड में से जो बचा था ना ऊपर ऊपर का चावल, उसको ओदन बोलेंगे। पेया में से कुछ नहीं निकालेंगे और विलेपी में चार गुना पानी लेते हैं, ठीक है। तो मंड अग्नि को बढ़ाने वाला, धातु को साम्य करने वाला, तृष्णा ग्लानि इन सबको शांत करता है। अब है पेया के गुण। ये सब क्या है, एक तरह से हम चावल से कुछ कुछ बना रहे हैं पानी में उबाल के, बस पानी का रेशो देखना है कम ज़्यादा। शुद्ध तृष्णा ग्लानि दौर्बल्य कुक्षी रोग ज्वरापहा मल अनुलोमनी त्वथ्या पेया दीपनी पाचनी। भूख प्यास को शांत करता है, ठीक है। अगर किसी को भूख लगी और हम इसको पिला देंगे तो उसकी भूख शांत हो जाएगी। ग्लानि, दुर्बलता, उदर रोग और ज्वर का नाश करता है। आगे आप लोग जब ज्वर चैप्टर पढ़ोगे ना, वहाँ पे बताएंगे सेकेंड ईयर थर्ड ईयर में कि ज्वर में पेया विलेपी का प्रयोग करते हैं। अनुलोमन करता है, रोगी और निरोगी दोनों के लिए हित करे। और दीपन पाचन, इसका डाइजेशन प्रॉपर नहीं ना, उसको पेया का पान करना चाहिए। फिर है विलेपी। विलेपी ग्राहिणी हृदय तृष्णाग्नि दीपनी हिता व्रण अक्षी रोग संशुद्ध दुर्बल स्नेह पायनी। मल को बांधने की शक्ति होती है, ठीक है। मतलब अगर किसी को लूज मोशन हो रहा है उसको हम दे सकते हैं, अतिसार को नष्ट करता है। हृदय को बल देती है, प्यास को शांत करती है, अग्नि को बढ़ाती है, व्रण नेत्र वमन विरेचन को शुद्ध करती है, ठीक है, और शरीर के लिए लाभकारी है। ओदन क्या होता है, जो चावल मतलब जो भात होता है ना, उसको ओदन बोला है। शुद्ध होता प्रसूत स्विन्नो अत्य अत्यक उष्मा च उदनो लघु यश्च अग्नि औषध क्वाथ साधितो भ्रष्ट तंडुल विपरीतो गुरु क्षीर मांसाध्ययश्च साधिता। जो बात चावल को भली भांति धोकर पकाया जाता है और पकने पर जिसमें मांड निकाल दिया जाता है, ठीक है, मतलब स्वाद की दृष्टि से नए चावल का मांड प्राय नहीं निकाला जाता है। मतलब क्या होता है, इसमें कभी अभी तक गर्मी बनी हुई हो ऐसा भात लघु होता है। मांड मतलब क्या होता है, जो लिक्विड पार्ट है ना, अगर पानी थोड़ा बहुत है तो उसको हम निकाल लेंगे, सिर्फ चावल चावल बचाएंगे, थोड़ा गर्म हो तो क्या होता है वो लघु होता है। चित्रक चित्रक को सोट के क्वाथ से बनाया जाता है। इसको ना हम ऐसे पानी में बनाते हैं, ऐसे हम अलग अलग क्वाथ में भी बना सकते हैं, हम कुछ जैसे यूज़ करना है उसके हिसाब से। चावल को भून कर बनाया जाता है, कभी लघु तो वो लघु होता है। इसके विपरीत अगर दूध में पकाया जाता है चावल को खीर या फिर मांस में पकाए गए चावल को बनाया जाता है तो वो गुरु होता है। तो वो डिपेंड करता है कि हम उसको किससे पका रहे हैं। अगर चित्रक सोट के क्वाथ में पकाएंगे फिर उसको भून कर पकाएंगे तो वो लघु होगा, या फिर दूध मांस रस के साथ पकाएंगे तो वो गुरु होगा, ठीक है।
इति द्रव्य क्रिया योगा मानाद्ये सर्वमादिशत। द्रव्य, कर्म, योग तथा मान आदि के शब्द से देश काल का ग्रहण करके फिर आहार द्रव्यों को हमको देखना चाहिए कि वो लघुत्व और गुरुत्व इनका सबका विचार करके फिर हमको देना चाहिए। ठीक है, तो अगर हम किसी को कुछ भी दे रहे हैं तो हमको सब चीज़ का विचार करना चाहिए कि हम कैसे बना रहे हैं, उसको हम, वो कौन से देश वाला है, कौन सा काल है, उसकी प्रकृति कैसी है, ये सब। तथा मांस रस ब्रहणम प्रेरणो वृश्य चक्षुषो व्रणाह रस। धातु को पुष्ट करने वाला तो मांस से मांस की वृद्धि होती है, तृप्ति करने वाला, वीर्यवर्धक, आंखों के लिए हितकर होता है, व्रणनाशक है। ठीक है, कोई जो लोग नॉनवेज खाते हैं अगर वो लोग खाएं, नॉर्मली जो वेजिटेरियन उनको हम ज़बरदस्ती तो खिला नहीं सकते। ठीक है, लेकिन जो नॉन वेजिटेरियन अगर वो लोग खाते हैं तो उनकी धातु पुष्ट होती है, तृप्ति कारक है, वीर्य बढ़ता है, आंखों के लिए हितकर है और व्रण का नाश होता है। मूंग यूष मतलब क्या होता है, मूंग का जो पानी होता है ना कि दाल, मूंग की दाल को पानी में पकाते सिर्फ वो पिलाते बीमार होते हैं तो उसके बारे में। मोदक अस्तु पथ्य संशुद्ध व्रण कंठ अक्षी रोगिण, वमन विरेचन आदि क्रिया से शुद्ध शरीर वालों के लिए, व्रण कंठ तथा नेत्र रोगियों के लिए हितकर है। ठीक है, जिनका भी हमने वमन विरेचन करा है उनकी अग्नि मंद है तो उनका हम मूंगा यूष देंगे तो उनकी अग्नि अच्छी हो जाएगी। व्रण कंठ और नेत्र रोगियों के लिए हितकर होता है। कुल्थी जो हमने कुलत ताल देखी तो उसका यूज क्या होता है, वातानुलोमनी कोल्थ्यो गुल्म तूनी प्रतूनिजित, वात दोष का अनुलोमन करती, गुल्म तूनी और प्रतूनी ये सब वात विकार है, इनका शमन करती है। तिल पिण्याक आदि, तिल पिण्याक विकृत विकृति शुष्क शाकम विरूढ़कम शांडाकी वटकम दग्नम दोषलम ग्लपनम गुरु। तिल की खली से बने हुए भोज्य पदार्थ, चना और सरसों के पत्तों को सुखाकर बना हुआ शाक, विरूढ़ अंकुर मतलब जो हम अंकुर अंकुरित करते हैं ना, चने वगैरह को रात को भिगो देते हैं, अंकुरित करते हैं, और कांजी में डाले गए ये बड़े, ये सब क्या करते हैं, इन सबसे ना अगर हम कुछ बनाते हैं, तिल की खली से, चना, सरसों के पत्ते या फिर अंकुरित अन्न, इन सबसे अगर हम कुछ वड़े पकौड़े टाइप बनाते हैं तो क्या करते हैं, दृष्टि का नाश करते हैं, वातादि दोष को बढ़ाते हैं और ग्लानिकारक और गुरु होते हैं। ठीक है, ये सारी चीज़ें ना डाइजेशन में थोड़ी गुरु होती है, नेत्रों के लिए भी अच्छी नहीं होती और दोषों को भी बढ़ाती है। रसाला मतलब श्रीखंड, ठीक है, रसाला ब्रहणी वृक्षा स्निग्धा बल्ला रुचिप्रदा। सबसे पहला क्या धातुओं को बढ़ाता है, वीर्यवर्धक है, स्निग्ध है, बलवर्धक और रुचि को बढ़ाने वाला। अगर किसी को खाना खाने का मन नहीं होता हम उसको खिला दो, उसके बाद उसको खाना खाने का मन होगा। बल को बढ़ाएगा, स्निग्ध होता है, ठीक है, वीर्यवर्धक है और धातु को बढ़ाने वाला है। जो क्रश व्यक्ति है उनको हमको रसाला खिलाना चाहिए।
उसके बाद है पानक, शीत पेय, ठीक है। श्रम क्षुत तृष्ट क्लम हरम पानकम प्रेरणम गुरु विष्टम्बी मूत्रलम हृदयम यथा द्रव गुणम चतत। अगर कुछ कोई मतलब बहुत ज़्यादा थका हुआ, अगर हम उसको ठंडा पानी पिला रहे हैं, कुछ शरबत वगैरह ऐसा कुछ, तो उसके लिए अच्छा है। तो क्या करता है ये, शारीरिक थकावट, भूख प्यास, मानसिक सुस्ती को हटाता है। तृप्ति कारक और गुरु है। विष्टम्भ कारक मतलब मल का अवरोध करता है लेकिन मूत्र को निकालता है। कुछ जूस वगैरह पी लेते हैं, शरबत पीते हैं तो ज़्यादा यूरिनेशन होता है ना। रुचिकर है, विशेष करके जिस प्रकार के द्रव्यों से बनाया जाता है उस पर डिपेंड करता है। स्पेशली क्या होता है, खट्टी चीज़ों से बनते ही है पानक वगैरह, आम, इमली वगैरह, इन सबसे। तो अगर हम इनका यूज़ करते हैं तो रुचि बढ़ाएगा, तृप्ति करेगा, थकावट दूर हो जाएगी, भूख प्यास मिट जाएगी, लेकिन मल का अवरोध करेगा और मूत्र को निकालेगा, ठीक है। अब लाजा, लाजा क्या होता है कि जो धान वगैरह होते हैं ना, उनको भून लेते हैं और भून के जो फुलाते हैं तो उसको बोलते हैं लाजा। लाजा त्रट छर्दी अतिसार मेह मेद कफच्छिद काश पित्त उपश-, उपशमना दीपना लघवो हिमा। तृष्णा वमन अतिसार प्रमेह मेद विकार कफ दोष का विनाश करता है, कफ शामक है, ठीक है। काश और पित्त विकार को शांत करता है, पित्त को भी शांत करता है। लघु पाकी शीतल और शीतवीर है। लाजा क्या होता है, जैसे हम कुछ राजगिरा, तिल, चना जो भी है, इनको हम अगर भून लेते हैं तो क्या करता है, तृष्णा, वमन, अतिसार, प्रमेह, इन सब चीज़ों को ना ये शांत करता है। स्पेशली जो धान होते हैं ना उनके लिए अगर हम उनको भून कर खाते हैं ना तो अच्छे होते हैं। कफ पित्त का शमन करते हैं, कास को नष्ट करते हैं, अग्नि को बढ़ाते हैं। कृतान्न वर्ग में मैक्सिमम चीज़ें जो अग्नि को बढ़ा रही है, ठीक है। उसके बाद है पृथक चिवड़ा, ठीक है। चिवड़ा जो होता है क्या होता है, पृथुका गुरुओ बल्या कफ विष्टम्भी कारण, पाचने में गुरु होता है, बलवर्धक कफ कारक होता है। चिवड़ा क्या होता है, कफ को बढ़ाता है और विष्टम्भ कारक कॉन्स्टिपेशन करता है। धाना भुने हुए चावल, धाना विष्टम्भिनी रुक्षा तर्पणी लेखनी गुरु, विष्टम्भ कारक है, रुक्ष है, तृप्ति कारक और लेखन करने वाला और पचने में गुरु है, ठीक है। फिर आता है सत्तू। तो अभी तक हम जितनी भी चीज़ें दे रहे हैं ना, हमको उसके बारे में ये पता होना चाहिए कि वो उसको बोलेंगे क्या। धाना मतलब भुने हुए चावल, लाजा मतलब धान्य को भून के बनाते हैं, तो उससे हम उसके गुण देख सकते हैं। सत्तू, सत्तू के बारे में तो आपने सबने सुना होगा। सत्तू की क्वालिटी क्या है, सक्तवो लघव क्षुत्रट श्रम नेत्र आयम व्रणान धनंती संतर्पणा पाना सद्य एव बलप्रदा न उदक अंतरित अन्न द्विन निशायाम न केवलान न भुक्त्वा न द्विजस्थित्वा सक्तु न नाध्यान वा बहुन।
प्राय सभी प्रकार के सत्तू कैसे होते हैं? लघु होते हैं। भूख, प्यास, थकावट, नेत्र रोग और व्रण को नष्ट करते हैं। तत्काल पीने से तृप्तिकारक बल को बढ़ाते हैं। सत्तू खाते समय बीच बीच में पानी नहीं पीना चाहिए। इसमें उसकी क्वालिटी के साथ में उसको कैसे कैसे यूज़ करना है वो भी दिया है, ठीक है। बीच में पानी नहीं पीना चाहिए, दिन भर में दो बार सत्तू नहीं खाना चाहिए, रात को सत्तू नहीं खाना है, सिर्फ केवल सत्तू नहीं खाना, उसमें कुछ नमक मिर्च, नमक, शक्कर, गुड़ मिला के खाना चाहिए। भोजन कर लेने के बाद भी सत्तू का सेवन नहीं करना चाहिए। आटे की भांति सान कर दांतों से काट कर या चबा चबा कर उसका सेवन नहीं करें, ठीक है, मतलब उसको पीना चाहिए चम्मच से, ठीक है, और अधिक मात्रा में सत्तू नहीं खाए। तो क्या लघु होता है, भूख प्यास को मिटाता है, नेत्रों के लिए अच्छा है, लेकिन इसको दिन में दो बार, रात में अकेला, भोजन करने के बाद दांतों से काट काट कर नहीं खाना चाहिए, ठीक है। उसके बाद है पिण्याक। पिण्याको ग्लपनो रुक्षो विष्टम्भी दृष्टि दूषण। पिण्याक ग्लानिकारक, रुक्षताकारक, विष्टम्भी मतलब कॉन्स्टिपेशन करने वाला और दृष्टि को दूषित करने वाला होता है, ठीक है। फिर है वेश्वार। वेश्वार ना एक तरह से मांस रस है, ठीक है, या फिर जो मसाले होते हैं ना वही। वेश्वारो गुरु स्निग्धो बल उपचय वर्धना। गुरु स्निग्ध बल वर्धक और शरीर को स्थूल बनाता है, ठीक है। जो बोनलेस मांस होता है ना, उसको टुकड़े करके उसको अच्छे से पीस लेते हैं, उसमें पीपली, मिर्च, सोंठ, मरीच, गुड़ वगैरह मिला के अच्छे से पकाते हैं, तो उसको क्या बोलते हैं? वेसवार, कि बोनलेस मांस, ठीक है, वो भी पकाया हुआ। तो मूंग आदि से भी वेसवार बनता है, मतलब जो वेजिटेरियन लोग हैं ना उनके लिए। मूंग आदि जास्तु गुरुवो यथा द्रव गुणानुगा। मूंग उड़द आदि वेसवार भी गुरु होते हैं, जिन घटकों द्वारा वे बनाए जाते हैं उन्हीं के अनुसार उसमें गुण होते हैं, ठीक है। कि मूंग वगैरह इन सबको भी वैसे ही पीस करके बनाते हैं, उसमें ये मसाले डाल के उसको भून लेते हैं, तो वो भी वैसे ही गुणकारी होते हैं, क्योंकि जो लोग वेजिटेरियन हैं उनके लिए भी तो कुछ होना चाहिए ना। अपूप, तो जो हम पूरी वगैरह बनाते हैं ना उन सब के बारे में। कुकुल कर्पर भ्राष्ट कंद अंगार विपाचितान एक योनि लघु लघुन विद्यात पूप अनुत्तरो पूपान उत्तरोत्तरम। कुकुल, कर्पर, खरपर आदि फूटे हुए घड़े का टुकड़ा, भ्राष्ट, कंदुक तथा जलते हुए कोयले को अंगार कहते हैं, और उनमें पकाए हुए गेहूं आदि किसी एक जाति के आटे के अपूप उत्तरोत्तर लघु होते हैं। मतलब क्या होता है उसको, जैसे बाटी होती है ना, बाटी लिट्टी गेहूं वगैरह के आटे से अंगार के ऊपर जो पकाए हुए रहते हैं वो लघु होते हैं, और अगर हम ऐसे कुछ दूसरी तरह से अगर उनको पकाते हैं तो वो गुरु हो जाते हैं, ठीक है। तो यह है अपूप। तो इसी के साथ हमारा कृतांत वर्ग खत्म हो गया है। इसमें हमने सारी वो चीज़ें देखी है जिनको हम मतलब कुछ प्रोसेस करके बना रहे हैं। हमको सबसे पहले ये चीज़ पता होनी चाहिए कि अपूप से हम क्या समझेंगे। अगर हमको वो पता है तो हम उसके गुण लिख सकते हैं, ठीक है। तो आज की वीडियो को मैं यहीं पे एंड करती हूँ। अगर आप लोगों को कोई डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ लीजिए। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you.